नमस्कार, मैं हूँ Kumar Gajendra, Janpath on the spot में आपका स्वागत है। हमारे दूसरे social media platform podcast with Kumar Gajendra में भी आपका स्वागत है, जहाँ पर आप हमें सुन सकते हैं, हमारी खबरों को सुन सकते हैं। अब एक बड़ी खबर आपके सामने आ रही है दिल्ली से, जो आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद हैं संजय सिंह, उनकी याचिका को हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है। जी हाँ, संजय सिंह की जमानत याचिका को हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है। संजय सिंह 4 अक्टूबर से, पिछले 4 अक्टूबर से तिहाड़ जेल में बंद हैं और उन पर आरोप है कि वो मनी लॉन्ड्रिंग मामले में जो शराब घोटाला था, उसमें जो मनी लॉन्ड्रिंग था, उसके मामले में वो आरोपी थे, आरोपी हैं संजय सिंह। तो उन्होंने एक याचिका हाई कोर्ट के अंदर लगाई थी, जिसमें उन्होंने जमानत की मांग की थी और उन्होंने बताया था कि वो इनोसेंट है और उनको बहुत लंबे समय से तिहाड़ जेल के अंदर रखा हुआ है। ईडी ने उन पर जो आरोप लगाए वो आरोप ठीक नहीं है, ये बात संजय सिंह ने कही थी। लेकिन हाई कोर्ट में दलीलें सुनने के बाद उनकी जमानत याचिका को खारिज कर दिया है। संजय सिंह को बड़ा झटका लगा है इस मामले में, क्योंकि उन्हें बहुत उम्मीद थी, पूरी आम आदमी पार्टी को बहुत उम्मीद थी कि संजय सिंह को जमानत मिल जाएगी। इसके अलावा संजय सिंह आ, आ, इसी इसी आरोप में, आरोप के बावजूद, यानी कि इतने बड़े बड़े भ्रष्टाचार के आरोप लगने के बावजूद arvindkejriwal ने आम आदमी पार्टी के टिकट पर उन्हें दिल्ली के कोटे से राज्यसभा में भेज दिया था दोबारा, क्योंकि राज्य बताया यह जाता है, आरोप है, बीजेपी वाले जो आरोप लगाते हैं वो बीजेपी ये आरोप लगाती है कि संजय सिंह ऐसे आदमी थे जो अगर arvindkejriwal उन्हें राज्यसभा नहीं भेजते तो वो केजरीवाल के खिलाफ सारे राज खोल देते और इस मामले में केजरीवाल फंस सकते थे, इसकी आंच केजरीवाल के गिरवान तक पहुंच सकती थी, इसलिए उनकी मजबूरी थी संजय सिंह को भ्रष्टाचारी होने के बावजूद राज्यसभा में भेजा गया। बड़ा मामला है ये। आज केजरीवाल सरकार की कोर्ट की तरफ से कई झटके लगे हैं। उधर arvindkejriwal को भी कोर्ट ने कह दिया कि आप सामने पेश हो जाइए कोर्ट के अंदर जाकर। और आज दूसरा ये भी हुआ कि उन्हें अब ये जो संजय सिंह जमानत मांग रहे थे, उनकी जमानत याचिका को भी खारिज कर दिया है। आम आदमी पार्टी नेता संजय सिंह की जमानत बुधवार को खारिज कर दी गई। प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने सिंह को दिल्ली की आबकारी नीति घोटाले में से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में 4 अक्टूबर को गिरफ्तार किया था। 4 अक्टूबर आप समझिए, तब से जेल में बंद है, तिहाड़ जेल के अंदर है। याचिका में संजय सिंह ने जो कहा था, ये कि जो जस्टिस स्वर्ण कांता शर्मा हैं, उन्होंने आपके राज्यसभा सांसद को और ईडी की दलीलें पूरी सुनने के बाद इस मामले को 31 जनवरी को अपना आदेश सुरक्षित रख लिया था इस मामले में। और संजय सिंह ने जमानत का विरोध करते हुए कोर्ट में आधार दिया था कि वो पिछले तीन महीने से हिरासत में है, जिस अपराध का आरोप उन पर लगाया जा रहा है उसमें उनकी कोई भूमिका नहीं है। दूसरी ओर जाँच एजेंसी यानी कि ईडी ने याचिका का विरोध करते हुए दलील दी थी कि 2021 और 22 में जो शराब नीति बनाई गई थी, उस विवादित शराब नीति से जुड़े कथित शराब घोटाले में जो आर्थिक लाभ हुआ था उसे पाने, रखने, छिपाने और इस्तेमाल करने में संजय सिंह की बड़ी भूमिका थी और वो इसमें सीधे सीधे शामिल थे। ये आरोप ईडी की तरफ से लगाया गया था। ईडी की ओर से पेश additional solicitor general SV Raju ने जो दलीलें दी थी कि गवाहों को जाँच एजेंसी को सच ना बना बताने के लिए धमकाया जा रहा है। उन्होंने ये भी कहा था सॉलिसिटर जनरल ने, additional solicitor general SV Raju ने ये भी बताया कि जो इस मामले में गवाह हैं उन्हें डराया जा रहा, डराया और धमकाया जा रहा है, इसलिए भी सिंह को जमानत नहीं दी जा सकती, उन्हें रिहा नहीं किया जाना चाहिए। एसजी ने आशंका जताई थी कि सिंह पर फिर से इस तरह के अपराध में शामिल हो सकते हैं, यानी कि वो दोबारा गवाहों को इस तरीके से धमका सकते हैं। दावा किया था कि आरोपी नेता की पहुँच ईडी ऑफिस में भी थी, क्योंकि उनके घर से कुछ ऐसे दस्तावेज हासिल किए थे ईडी ने, जब बरामद किए थे, जो जिनको करने में नाकामयाब रहे, जो ईडी ऑफिस से थे और पब्लिक डोमेन में नहीं थे। यानी कि ईडी ऑफिस के कई गोपनीय दस्तावेज संजय सिंह के घर से बरामद किए थे ईडी ने अपनी छापेमारी के दौरान, जो पब्लिक डोमेन में नहीं थे वो संजय सिंह से के घर से बरामद हुए थे। इसलिए बिल्कुल ईडी ने कहा कि इनको जमानत नहीं दी जा सकती, ये बाहर निकलेंगे तो ये गवाहों को प्रभावित कर सकते हैं और इन पर सीधे-सीधे आरोप हैं संजय सिंह पर कि ये शराब नीति के घोटाले का जो पैसा आया था उसमें से 100 करोड़ रुपया, आपको बता दें कि ये गोवा चुनाव में गया था, बाकी 45 करोड़ रुपया arvindkejriwal को दिया गया था और बहुत सारे करोड़ों रुपए की रकम संजय सिंह खुद डकार गए थे। इसीलिए उन्हें, उन्होंने कहा था कि ये जो ये जो सारा पैसा था ईडी का, ये पैसा रखने, छिपाने और उसका इस्तेमाल करने का जो आरोप है वो संजय सिंह पर है। इन्होंने ही सारे पैसे को ब्लैक को वाइट, वाइट करने का जो काम करते थे, जो जादूगरी दिखाते थे arvindkejriwal के लिए, वो संजय सिंह ही करते थे। तो कोर्ट ने आज जो 31 जनवरी को फैसला सुरक्षित रख लिया था, आज उस पर अपना वर्डिक्ट देते हुए इस जमानत याचिका को संजय सिंह की को खारिज कर दिया है।
यानी कि अब संजय सिंह मार्च तक तिहाड़ जेल के अंदर रहेंगे और हो सकता है वो उनकी होली भी अब तिहाड़ जेल के अंदर ही मनाई जाए। हो, दिवाली वो पहले ही तिहाड़ जेल में मना चुके हैं, नया साल वो तिहाड़ जेल में मना चुके हैं और हो सकता है अब होली भी तिहाड़ जेल के अंदर ही संजय सिंह मनाएंगे। और ये भी उम्मीद जताई जा रही है कि भ्रष्टाचारियों के जो अली बाबा हैं, इन चालीस चोरों के, arvindkejriwal भी होली पर संजय सिंह से तिहाड़ जेल के अंदर ही गले मिले। ये बिल्कुल संभावना है और होना भी ऐसा चाहिए। इन भ्रष्टाचारियों को तिहाड़ जेल का ही एक सबसे बड़ा रास्ता है, सबसे बड़ा इनका आश्रय है, इनको तिहाड़ जेल में ही इनकी जगह है। इतना खजाना लूटा है इन्होंने दिल्ली का, दिल्ली की जनता को जो परेशान करने का इन्होंने काम किया, जो खजाना लूट लिया, उसका एकमात्र जो स्थान है वो दिल्ली की तिहाड़ जेल है। इन, इन भ्रष्टाचारियों को वहीं पर सबको मिलाकर इनकी होली दिवाली वहीं मनानी चाहिए। ऐसा ही होगा क्योंकि इनके खिलाफ बहुत पुख्ता सबूत है ईडी के पास। जांच एजेंसियां लगातार इनके खिलाफ जांच कर रही हैं, लगातार घोटाले सामने आ रहे हैं, जल बोर्ड का भी घोटाला सामने आ गया है। किस किस में इन्होंने घोटाला किया, किस तरीके से इन्होंने दिल्ली के खजाने को लूटा है, वो सारी चीजें अब एजेंसियों के पास हैं। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें, इससे हमें ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।